हम ये बात अक्सर बड़े बूढ़ों से सुनते आए हैं, दाएँ हाथ में खुजली हो तो पैसा आता है। नमस्कार, Live Indian Guard से मैं मल्लिका। आज Live Indian Guard की टीम मौजूद है राजकमल सरस्वती विद्या मंदिर के विशाल सभागार में। मुख्य प्रयोजन है बजट पर चर्चा। संसद में हर साल बजट पेश किया जाता है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने भी इस बार उम्मीदों का बजट पेश किया है। तो ज़ाहिर सी बात है, अगर बजट पेश हुआ है तो लोगों की उम्मीदें भी होंगी। और एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर को समाया हुआ ये बजट इतना आसान भी नहीं है कि लोग को तुरंत समझ आए। तो कहीं ना कहीं शिक्षाविद और समाज में कुछ लोग ऐसे होंगे ही जो इसे समझाने का प्रयत्न करेंगे। आज एमबीटी मारवाड़ी विकास ट्रस्ट की भी यही कोशिश है। उनके साथ कुछ और इंस्टीट्यूशन भी इस नए पहल में उनकी भागीदारी कर रहे हैं, जिससे हम बजट के तमाम पहलुओं को समझ पाएँगे। मुख्य वक्ता कोलकाता से आए आएँगे विकास पारख और पारस कुमार कोचर, जो कि डायरेक्ट टैक्स और जीएसटी के जो भी आयाम बजट में जुड़े हुए हैं वो लोगों तक पहुंचाएँ। और एक बहुत बृहद स्तर पर सेमिनार का आयोजन राजकमल में किया जा रहा है, जिसके जिसमें Institute of Chartered Accountant of India, इसके अलावा Dhanbad income tax bar association और साथ ही Jharkhand industry and trade association, Dhanbad जिला चैम्बर ऑफ कॉमर्स की भागीदारी रहेगी। आप कह रहे थे बजट को आसान करके बताइए। मुझे लगता है कि मेरी तरह आप लोग भी अंकों के जादूगर नहीं हैं। पैंतालीस पॉइंट शून्य तीन लाख करोड़ के इस बजट को समझना पेचीदा है। बच्चों को लगता है हमारे लिए क्या है, महिलाओं को लगता है क्या इस बार और कुछ सस्ता हुआ, घरेलू आइटम्स में क्या-क्या परिवर्तन आ रहे हैं। इसके अलावा इस बार एक बहुत खास है, खिलौने सस्ते हो गए हैं। उसके अलावा ग्रामीणों को लगता है हमारे लिए क्या है, और साथ ही सैलरीड पर्सन और जो हम कहते हैं अक्सर मिडिल क्लास को तो हमेशा मार ही पड़ती है। इन सभी सवालों का हल आज होगा, बजट पर चर्चा होगी।